हेलो दोस्तों, तो यार कल रात से मार्केट बहुत ही बुरे तरीके से क्रैश हो चुकी है और अभी भी लाइव आपको दिखा रहा हूँ बीटीसी जिस स्पीड के साथ नीचे जा रहा है ना, लगता है ऐसे है कि कुछ बड़ा होने वाला है। वो क्या होगा अभी आप लोगों को दिखाता हूँ, because काफी ज्यादा लोगों का यार लॉस हो चुका है और आपके पास सबसे अच्छा मौका है। दो से तीन ऑल्ट कॉइन आपको बताने वाला हूँ जो भाई इस डंप के अंदर काफी नीचे आ चुके हैं और अगर तो आप इस टाइम पे उनके अंदर एंट्री डाल देते हो तो आप देखो तीन से चार दिन के अंदर आपका पोर्टफोलियो डबल हो जाएगा। मैं आपको बताता हूं कैसे, बट उससे पहले बीटीसी की बात करना बहुत ही ज़रूरी है। देखो यार, सबसे पहले तो मैं आपको इसकी करंट प्राइस दिखा देता हूँ, 58,600 पे आ चुका है और अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो यहाँ तक ये वाला जो रेड कैंडल बना है ना, पिछले फोर आवर के चार्ट में मैं देख रहा हूँ ऑलमोस्ट कोई छह परसेंट बीटीसी गिर चुका है, मतलब छह हजार। और ये हुआ कब है, रात को तीन से चार बजे के अराउंड एकदम से मार्केट में डंप आता है। और अगर इसी को थोड़ा ऊपर बढ़ा के देखें थोड़ा लॉन्ग टर्म में, तो यहाँ तक अगर देखें हम लोग तो ऑलमोस्ट कोई जो मार्केट है ग्यारह परसेंट यहाँ से गिरी है तीन दिन के अंदर। पिछले तीन दिन के अंदर ग्यारह परसेंट बीटीसी यहाँ पे गिर चुका है और उसी के साथ ऑल्ट कॉइन का तो बेड़ा गर्क होने वाला है दोस्तों। अब ये हो क्यों रहा है और मैंने आपको ये चीज सबसे पहले क्यों दिखाई है, वो इसीलिए क्योंकि आपने नोट किया होगा जैसे ही मार्केट के अंदर कोई आ, ऐसी न्यूज आती है ना, मार्केट एक तरह से सिक्सटी थाउजेंड को क्रॉस करके ऊपर चली जाती है, तो सब लोग मार्केट के अंदर ये ट्रेंड बना देते हैं कि अब तो ऑल टाइम हाई पक्का है बीटीसी का, ये सत्तर हजार पे जाएगा। और जैसे ही मार्केट साठ हजार से नीचे आती है तो सब लोग ऐसा सोचने लग जाते हैं कि यार ये जो मार्केट है ना फोर्टी थाउजेंड फिफ्टी थाउजेंड के अराउंड आने वाली है, तो सारे लोग मार्केट के अंदर पैनिक कर देते हैं, पैनिक फैला देते हैं, तो काफी सनसनी होती है। अब अगर लॉन्ग टर्म में देखो ना तो 200 डे मूविंग एवरेज लाइन से बीटीसी आ चुका है काफी नीचे एक तरह से। यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ, अगेन हम लोग रेड जोन के अंदर आ चुके हैं। और अब अगर आप लोग याद करो तो ऊपर मैंने यहाँ पे एक रेड एरो भी लगा रखा है। पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि अगर तो बीटीसी को ऊपर जाना है ना तो उसको यहाँ पे ये वाले रेजिस्टेंस को तोड़ना होगा। जब बीटीसी चौंसठ हजार पे था, सिक्सटी फोर थाउजेंड पे, तो उस टाइम पे मैंने कहा था कि पैंसठ हजार वाली ये जो रेजिस्टेंस है ना, इसको बीटीसी को तोड़ना बहुत ही ज़रूरी है अगर तो हम चाहते हैं कि मार्केट का ट्रेंड यहाँ पे बुलिश हो जाए, मतलब चेंज हो जाए। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अगेन जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मुझे लगता है, मेरी पिछली वीडियो जाके देखो, जब सब लोग ये बात कर रहे थे कि मार्केट ऊपर जाएगी, अब ऊपर जाएगी, अच्छी न्यूज़ आ रही है, अगस्त का महीना ख़त्म होगा, सितंबर अच्छा लग रहा है मार्केट में, लेकिन उस टाइम पे मैंने आपको बताया था कि केयरफुली तरीके से आप लोग यहाँ पे रहो, लंबी ट्रेड लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, स्कैल्पिंग आप कर सकते हो। क्योंकि जहाँ पे मैं देखता हूँ ना, हम बड़े बड़े ग्रुप में, फॉरेन ग्रुप में ऐड हैं, वहाँ पे ये बात चल रही है कि अगले कुछ दिनों में एक बहुत ही बड़ा डंप मार्केट के अंदर आने वाला है। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये जो मार्केट है ना उसी डंप की तरफ जा रही है। और मैं आपको सीधा बता रहा हूँ, अभी भी आपके पास टाइम है, कोई बड़ी ट्रेड मत लेना। अब नीचे यहाँ पे ये सपोर्ट लाइन बन रही है जो पहले भी आपको मैंने बताया था, 58,000 पे ये सपोर्ट लाइन है और ये इतनी बड़ी और मेजर सपोर्ट लाइन है ना, अगर तो बीटीसी कैसे भी करके इसको तोड़ देता है, ऑलमोस्ट इसके काफी करीब पहुंच चुका है, तो इसको अगर तोड़ता है तो फिर अगेन हम लोग एक बहुत ही बड़े रेड जोन में आ जाएंगे। तो फिर आप क्या करना है, आपको आपको मार्केट को देखना है, वॉच करना है कोई भी ट्रेड लगाने से पहले, क्योंकि यहाँ से मार्केट एक बहुत ही बड़ा डंप लगा सकती है और 50,000 की रेंज में हमें देखने को मिल सकती है अगले एक से दो दिनों के अंदर। इसीलिए जल्दी जल्दी मैं ये वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लोग जहाँ पे आ, मतलब मार्केट क्रैश होती है तो वो क्या करते हैं कि शॉर्ट की ट्रेड खोल लेते हैं कि भाई अब तो नीचे जा रही है, हम लोग पैसे कमा लें। होता क्या है कि फ़ौरन से मार्केट आपको जो है ना वॉश करवाने के लिए थोड़ा सा रिकवरी बैक करती है, जैसा ये ग्रीन कैंडल अब आपके सामने बन रहा होगा। तो ये चीज़ें आपको अपने माइंड में रखनी है। तो इसीलिए जो है ना मार्केट की जो अब वाली सिचुएशन है काफ़ी भाई क्रिटिकल है, काफ़ी मुश्किल सिचुएशन है। तो इसीलिए बहुत सोच समझ के लगाना यहाँ पे ट्रेड, क्योंकि जितनी बड़ा डंप यहाँ पे आने वाला है ना, मैं आपको याद दिलाऊंगा, मेरी बात आप लिख लेना। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है दोस्तों, ताकि आने वाले टाइम में आप लोग क्रिप्टो से पैसा कमा पाओ, क्योंकि यहाँ पे मैं वो चीज़ें आपको बताता हूँ जो फ्री में आपको कोई भी नहीं बताता। अच्छा, अब क्या है, अब लगता क्या है कि मार्केट के जो रूमर्स वगैरह हैं, मार्केट मेकर हैं, वो क्या कर रहे हैं मार्केट को। देखो अभी ऐसी कोई ऑफिशियल न्यूज़ आई नहीं है जिसकी बुनियाद पे मैं ये बोल सकूं कि इस न्यूज़ की वजह से जो है ना ये डंप आ रहा है। लेकिन जो मार्केट मेकर होते हैं ना भाई, वो थोड़ा अलग तरीके से सोचते हैं। अब जैसे पिछले हफ्ते में हमने देखा होगा बीटीसी यहाँ पे ऑलरेडी पंप कर रहा था काफ़ी ज़्यादा, तो हम लोगों के माइंड में ये बात थी शायद बुरे दिन खत्म हो चुके हैं तो अब हमें रिकवरी बैक देखने को मिलेगी या फिर मार्केट अपने ऑल टाइम हाई की तरफ भी जा सकती है। लेकिन वहीं पे जो मार्केट मेकर होते हैं, जो मार्केट को चलाते हैं, वो हमेशा इसी कोशिश में होते हैं कि आपके साथ <laughs> क्या किया जाए। मतलब ये है कि वो ये सोच रहे थे कि कब मार्केट के अंदर ट्रस्ट आएगा, लोग अपना पैसा जो है ना यहाँ पे ट्रेड ओपन करेंगे और वो मार्केट को डंप करवा देते हैं। कभी-कभी जब मार्केट के अंदर वॉल्यूम उतना ज़्यादा नहीं होता। तो यहाँ पे मैं एक मिनट वॉल्यूम की अगर बात कर लूँ तो वॉल्यूम आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखो कितना ज़्यादा वॉल्यूम जो है ना यहाँ पे रात के टाइम पे निकल चुका है। ये जो रेड नीचे आपको नजर आ रहा है ना, तो इसीलिए मार्केट यहाँ पे डंप कर देती है। लेकिन जब तक ये मार्केट की सिचुएशन ऐसे चल रही है ना, तो आप लोगों को बस एक ही चीज़ याद रखनी है। एक तो ये जो ऊपर रेजिस्टेंस मैंने आपको बताई है, इसको ब्रेक करना अभी के लिए तो पॉसिबल नहीं लगता क्योंकि ट्रेंड अब चेंज हो चुका है पूरे तरीके से, बेरिश यहाँ पे ट्रेंड हो चुका है। लेकिन ये जो सपोर्ट लाइन है ना 58,000 वाली, तो इसको ब्रेक नहीं करना चाहिए। इसको ब्रेक होता है करता है बीटीसी तो जो कि कोशिश हो रही है, यहाँ पे देख सकते हो आप लोग कितनी ज़्यादा ट्राई हो रही है यहाँ पे इस वाली सपोर्ट लाइन को तोड़ने की। तोड़ देता है तो फिर भाई संभल के रहना क्योंकि यहाँ पे बहुत ही बड़ा डंप आएगा। और अपने पोर्टफोलियो को संभाल के रखना। और करना क्या है अपने पोर्टफोलियो का वो भी आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। अच्छा यार, ये जो क्वीन है ना, एक मेरे सामने एक क्वीन ओपन है, ठीक है। मार्केट डंप करते ही इसकी प्राइस भाई काफ़ी ज़्यादा गिर चुकी है। यहाँ पे देखो थोड़े दिन पहले देखे ना, जस्ट चार दिन पहले ऑलमोस्ट ये टू डॉलर पे था, अभी आ चुका है वन पॉइंट फाइव पे। अगर मार्केट थोड़ा सा और भी नीचे आती है तो मुझे लगता है कि ये वाला जो क्वीन है ना सीधा सीधा वन डॉलर पे आएगा, तो इसको नज़र में रखना, आपको डबल प्रॉफिट दे सकता है जस्ट पाँच से छः दिनों के अंदर। भाई अगर हंड्रेड डॉलर है आपके पास तो टू हंड्रेड हो जाएंगे। और उसी के साथ इससे मिलता जुलता एक और ऑल्ट कॉइन आपको बताने वाला हूँ, उसका नाम है भाई साहब डब्ल्यू एल डी। ये मेरा फेवरेट है, काफ़ी टाइम पे मतलब इसने मुझे प्राइस सॉरी प्रॉफिट दिया है हर दफ़ा ही। और ये भी दो डॉलर पे चल रहा था तीन दिन पहले, अब मार्केट डंप होती है तो ऑलमोस्ट ये कोई वन पॉइंट फोर पे आ चुका है, तो प्राइस सेम हो चुकी है। तो इसको नज़र में रखना और ये आपको अच्छा खासा प्रॉफिट यहाँ पे दे सकते हैं क्योंकि अचानक डंप आया है, अचानक इनकी प्राइस नीचे आई है। मैं यहाँ पे थोड़ा वेट कर रहा हूँ, इनके अंदर एंट्री डालूंगा, लेकिन देख रहा हूँ कि कहीं ये थोड़ा और नीचे आए 1.2 पे, 1.3 पे, 2 पे ऑलमोस्ट परफेक्ट रहेगा। मैं कोई अपने पोर्टफोलियो का 20% इसके अंदर कर दूंगा, बाकी देखूंगा अगर और नीचे आता है वन डॉलर पे तो फिर मैं थर्टी परसेंट और भी जो है ना इसके अंदर डाल दूंगा, क्योंकि यहाँ पे सीधा सीधा अमाउंट डबल हो जाएगी अगले कुछ दिनों में। तो ये वाले कोइन आपको बताने थे क्योंकि यार काफ़ी लोग हमारी कम्युनिटी में न्यू आए हैं, उनको प्रॉफिट बनाने में काफ़ी मुश्किल होती है और ये जो मौके आते हैं ना ये का सबसे आसान होते हैं और आप लोग यहाँ पे अच्छा प्रॉफिट बना सकते हो। अभी के लिए कोई बड़ी बात नहीं आई, मार्केट जैसे ही क्लोज होती है या कोई न्यू न्यूज़ आती है तो अगली वीडियो में आता हूँ, फिर वो शेयर करता हूँ आपके साथ। होप की अच्छी न्यूज़ आएगी कोई। अभी के लिए कोई भी बात पूछनी हो तो मुझे कमेंट में बता देना, मैं उसका रिप्लाई आपको कर दूंगा।